बड़ी खबर का जम्मू कश्मीर से आपको बड़ी खबर बता रहे हैं, जहाँ पर 370 बहाली के लिए विधानसभा में प्रस्ताव पास हो चुका है। आपको बता दें कि विधानसभा में प्रस्ताव को लेकर हंगामा भी हुआ। तो जम्मू कश्मीर में जैसे ही इलेक्शन हुआ और उसके बाद में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की सरकार बनी, उसके बाद ये कहा जा रहा था कि 370 बहाल किया जाएगा और ये नेशनल कॉन्फ्रेंस की ओर से कहा भी गया था। और देखिए यहाँ पर 370 बहाल के लिए विधानसभा में प्रस्ताव पास हो चुका है, जहाँ विधानसभा में प्रस्ताव को लेकर जमकर हंगामा भी देखने को मिला, क्योंकि बीजेपी इसके सख्त खिलाफ थी। और अब ऐसे में तमाम जो नेतागण हैं उनमें गहमा-गहमी की स्थिति भी है। और अब आपको ये बड़ी खबर बता रहे हैं जम्मू कश्मीर से, जहाँ पर 370 बहाली के लिए विधानसभा में प्रस्ताव पास कर दिया है। देखिए विधानसभा का सत्र चल रहा था और जैसे ही ये कहा गया था चुनाव में, अगर हम नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात कर ली जाए तो नेशनल कॉन्फ्रेंस में अपने घोषणा पत्र में भी इस बात का जिक्र किया था कि 370 बहाल किया जाएगा। और अब यहां पर ये बड़ी खबर, जहां 370 बहाली के लिए विधानसभा में प्रस्ताव पास कर दिया गया है। तो वहीं जैसे ही ये प्रस्ताव पास हुआ उसके बाद में जमकर हंगामा भी देखने को मिला। चलिए इसी खबर पर ज्यादा जानकारी ले लेते हैं। हमारे साथ में न्यूज हेड शरद द्विवेदी जी जुड़ गए। आ, सर, 370 बहाली के लिए विधानसभा में प्रस्ताव पास हो गया है, कैसे देख रहे हैं आप इसे?
ये टकराव की शुरुआत हो गई है केंद्र की बीजेपी सरकार और जम्मू कश्मीर की ये जो मिली जुली सरकार है जिसका नेतृत्व नेशनल कॉन्फ्रेंस कर रही है।
जी।
और थोड़ी देर पहले की जो रिपोर्ट्स आ रही हैं कि विधानसभा में जमकर हंगामा हुआ और बीजेपी विधायकों ने 370 बहाली के प्रस्ताव की प्रतियाँ सदन में फाड़ कर फेंकी और अपना कड़ा विरोध जताया। और दूसरी तरफ नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी और कांग्रेस सहित जो वहां की एक रीजनल पार्टी है अवामी इत्तेहाद पार्टी, और उसने बिल के समर्थन में राय जताई है।
जी,
तो ये एक टकराव की शुरुआत है। जम्मू कश्मीर जैसी कि उम्मीद की जा रही थी कि जम्मू कश्मीर में जो सरकार आई है वो सरकार 370 की बहाली की तरफ बढ़ेगी।
जी।
अब इसके राजनीतिक मायने अगर निकालें तो चुनाव दो राज्यों में हैं। बीजेपी के लिए ये एक मौका भी है कि वो इस मसले को उठाकर ये बताने की कोशिश करेगी कि 370 एक ऐसा प्रतीक था जो जम्मू कश्मीर में बहुत सारी चीजों को लेकर बाधा और अड़चन पैदा कर रहा था। हमने उसको हटाया और एक राष्ट्रवादी सोच के साथ आगे बढ़ने की कोशिश की, लेकिन जम्मू कश्मीर की जो निर्वाचित सरकार है उसने फिर ये बताने की कोशिश की है कि 370 के समर्थन में वो खड़ी है और 370 के जरिए वो ये भी बता रही है कि वो राष्ट्र की धारा से कहीं ना कहीं विपरीत जाना चाहती है।
जी।
तो मुझे लगता है कि ये दो राज्यों में, जबकि हम चुनाव की तरफ बढ़ रहे हैं महाराष्ट्र झारखंड में, ये एक बड़ा मसला बनेगा और आगे जाकर भी मुझे लगता है इसको लेकर हो सकता है कि कुछ संवैधानिक प्रावधानों की बात भी सामने आए कि केंद्र की सरकार आ, क्या कोई ऐसा प्रस्ताव सदन में लाकर राज्य सरकार को बाध्य करने की तरफ बढ़ेगी कि उसकी तरफ से ये जो 370 की बहाली का प्रस्ताव लाया गया है ये असंवैधानिक है, संविधान और देश की धारा के विपरीत है, इसलिए और उसके क्या अंतिम परिणाम होंगे उस पर अभी कुछ कहना जल्दबाजी होगा, लेकिन ये एक टकराव की शुरुआत है और ये मामला यहीं थमने वाला नहीं है।
जी। बिल्कुल सर, जैसा कि आपने भी जिक्र किया कि टकराव की शुरुआत हो चुकी है, लेकिन 370 की बात कर ली जाए तो जैसे ही बीजेपी ने इसे हटाया था उसके बाद में बीजेपी का ये मुख्य मुद्दा बन चुका था, लेकिन 370 बहाली का जो ये प्रस्ताव पास हुआ है, ऐसे में बीजेपी का अगला कदम क्या हो सकता है? क्योंकि आपने भी जिक्र किया है कि झारखंड और महाराष्ट्र में चुनाव होने जा रहे हैं, तो क्या चुनाव पर भी इसका एक बड़ा प्रभाव देखने को मिल सकता है?
देखिए, बीजेपी ये तो बताने की कोशिश करेगी ही कि हमारी जो राष्ट्रवादी सोच है उसमें बाधा डालने की कोशिश रीजनल पार्टीज और कांग्रेस की तरफ से, ये उसका आरोप होगा कि उनकी तरफ से की जाती है।
जी।
चूंकि इस प्रस्ताव के समर्थन में कांग्रेस भी खड़ी है वहां, तो निश्चित तौर पर कांग्रेस पर हमला करने का मौका मिलेगा दो राज्यों के चुनाव में और आगे होने वाले दिल्ली और जो अन्य राज्यों के और चुनाव हैं, बिहार, उसमें भी ये मसला बनेगा। तो निश्चित तौर पर एक बड़ी राजनीतिक लड़ाई भी हमें देखने को मिलेगी और जैसा मैंने आपसे कहा कि संवैधानिक प्रावधानों का इस्तेमाल करने पर भी बीजेपी विचार करेगी।
जी, तो फिलहाल के लिए बहुत शुक्रिया सर हमसे बातचीत करने के लिए। तो यहाँ रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के।